नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि कोई व्यक्ति आपको यदि ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है, चाहे किसी भी वजह से ब्लैकमेल क्यों ना कर रहा हो, हो सकता है कि आपकी थोड़ी बहुत गलती हो भी और उसके बाद से सामने वाले को एक अपॉर्चुनिटी मिल गया और उसने आपको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। किसी भी कंडीशन में अगर कोई व्यक्ति आपको ब्लैकमेल कर रहा है तो इस सिचुएशन से आप अपने आप को कैसे बचा सकते हैं, इससे निपटने का क्या रास्ता है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर ब्लैकमेलिंग हो रही है तो क्या करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो मैं आपको लीगल प्रोविजंस के बारे में बताऊंगा कि ब्लैकमेलिंग हो रही हो तो क्या करना चाहिए। देखिए, आजकल जो ब्लैकमेलिंग हो रही है वो कई तरीके से हो रही है। पहला चीज तो यह है कि किसी ने वीडियो कॉल कर दिया, वीडियो कॉल करके न्यूड फोटोग्राफ्स आपके ले लिए, सामने से बंदा न्यूड है, आपको भी न्यूड कराया और फोटोग्राफ्स ले लिया या स्क्रीन रिकॉर्ड कर लिया। एक तरीका ये हो सकता है। दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि कई लोग ब्लैकमेलिंग तब भी करते हैं जब आप पर्सनल टाइम स्पेंड करते हैं, वो वीडियो या फोटोग्राफ्स किसी के हाथ लग जाए, उसके बाद से भी ब्लैकमेलिंग स्टार्ट हो जाता है। किसी भी तरीके की आ, किसी भी तरीके का सिचुएशन हो, सबसे पहला काम तो ये करना है कि आपको अपने सोशल मीडिया को डीएक्टिवेट करना है। उसके बाद से आपको पुलिस कंप्लेंट करना है। पुलिस कंप्लेंट करेंगे तो क्या कंप्लेंट होगा उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है कि आप जब कभी भी ब्लैकमेलिंग होती है ना, तो ब्लैकमेलिंग के पीछे जो सबसे बड़ा जो गहरी बात होती है वो ये होती है कि आप अपने परिवार या फ्रेंड्स को नहीं बताना चाहते और इस वजह से आप ब्लैकमेल होते रहते हो। सबसे पहला काम यही करना है कि आपको अपने परिवार में या अपने फ्रेंड सर्कल में आप किसी को भी बताइए, आप इन्फॉर्म करिए, अपने या तो फ्रेंड्स को कर दीजिए या फैमिली को कीजिए, जिस पे भी आपका कॉन्फिडेंस है उसको आप एक बार इन्फॉर्म कीजिए, बताइए। दूसरा जो आपको स्टेप लेना है कि अब आपको एफआईआर रजिस्टर्ड कराना है। देखिए, जब कभी कोई ब्लैकमेलिंग कर रहा होता है तो वो एक तरीके से क्राइम कर रहा होता है और आप अगर इसको रिपोर्ट नहीं करोगे तो ये क्राइम रुकने वाला नहीं है, ये चलता रहेगा, चलता रहेगा। मैं आगे चार पांच प्रश्नों के बारे में भी बताऊंगा जो नॉर्मली दिमाग में आता है, उन सवालों का भी जवाब दूंगा। सबसे पहला चीज ये है कि जब आप एफआईआर करने के लिए जाएंगे तो एफआईआर जो रजिस्टर्ड होगा वो सेक्शन 292 और 293, ये आईपीसी का सेक्शन है। हालांकि अब तो आईपीसी चेंज होकर के अब भारतीय न्याय संहिता बनने वाला है, लेकिन अभी हम आईपीसी की ही बात करते हैं। आईपीसी के सेक्शन 292 और 293 के तहत कुछ भी सेलिंग करना, डिस्टर्बिंग और पब्लिशिंग ऑब्सीन मटेरियल, यानी ये अगर कोई भी ऑब्सीन मटेरियल किसी के पास में है, चाहे वो किसी का भी हो, अगर आप उसको पब्लिश करते हैं, ब्रॉडकास्ट करते हैं, whatsapp पे ब्रॉडकास्ट करते हैं, कैसे भी ब्रॉडकास्ट करते हैं या पब्लिश कर रहे हैं, तो इसको ऑफेंस माना जाता है, क्राइम माना जाता है। और आईपीसी के सेक्शन 292 और 293 में ये एफआईआर रजिस्टर्ड होता है। केवल इतना ही नहीं, अगर मान लीजिए जो ब्लैकमेलिंग हो रही है वो 18 साल से कम उम्र के लड़की के साथ हो रही है या 18 साल के कम उम्र के लड़की का फोटो या वीडियो दिखा करके ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है, तो आप पॉक्सो एक्ट में भी केस रजिस्टर्ड करा सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि पॉक्सो एक्ट बहुत ही सीरियस एक्ट है। अगर इस एक्ट में किसी के खिलाफ केस रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और जो तीसरा जो है वो चूंकि आजकल देखेंगे कि जो भी ब्लैकमेलिंग होती है उसमें फोन का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा होता है, सोशल मीडिया का इस्तेमाल होता है, बहुत ज्यादा जो होता है इलेक्ट्रॉनिक चीजों का इस्तेमाल किया जाता है, वेबसाइट का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में आईटी एक्ट भी एफआईआर के अंतर्गत जोड़ दिया जाता है। आईटी एक्ट का जो सेक्शन है वो सेक्शन छियासठ सड़सठ ऑफ आईटी एक्ट है। ये डील करता है कि अगर आप कुछ भी ऐसा ऑप्शन पब्लिश करते हो, चाहे वो आप फोन में करो या कहीं पर भी करो, तो आपके खिलाफ एफआईआर रजिस्टर्ड हो जाएगा और उसमें जांच होगी। जिन धाराओं की मैं बात कर रहा हूं इसमें उम्र कैद तक की सजा है, सात साल तक की भी सजा है। डिपेंड करता है कि किन धाराओं में आपका आपका जो केस है वो रजिस्टर्ड हो रहा है। और जैसे ये केस रजिस्टर्ड हो जाता है, ब्लैकमेलर को वो ब्लैकमेलिंग करना भूल जाएगा। जो ब्लैकमेलर है वो क्यों ब्लैकमेल कर रहा है? जितने भी ब्लैकमेलर होते हैं ना, वो आपके डर की वजह से ब्लैकमेलिंग करते हैं। जैसे ही आपने उसके मन में ये विश्वास दिला दिया कि आप उससे डरने वाले नहीं हैं, तो यकीन मानिए उसकी ब्लैकमेलिंग खत्म हो जाएगी। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना है कि पूरे विश्वास के साथ उससे फोन पे या जैसे भी आप बात कर रहे हैं बात करें और उससे डरे नहीं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब मैं कुछ प्रश्नों को ले लेता हूं, कुछ सवालों को ले लेता हूं और जो नॉर्मली दिमाग में आता है आपके मन में। तो सबसे पहला है कि how can I protect myself from blackmail. देखिए, सबसे इस सवाल का जवाब यह है, ब्लैकमेलिंग आपकी तब शुरू होती है जब आपकी कोई कमजोरी किसी को मालूम चले, चाहे आपका फोटोग्राफ्स, वीडियो या कुछ भी ऐसी कमजोरी जो किसी और को मिल जाए। कोशिश करिए कि आपकी कोई भी कमजोरी किसी और को ना मिल पाए, तो आप ब्लैकमेलिंग के शिकार हो ही नहीं पाएंगे। तो आपके इस सवाल का तो जवाब यह है। अब फिर भी अगर आप ट्रैप हो गए हो तो मैंने इससे पहले बताया है कि आपको कैसे अपने फ्रेंड और फैमिली को बताना है और एफआईआर रजिस्टर्ड कराना है।
दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज होता है, should I pay the blackmailer to make it stop? नहीं, हरगिज नहीं। अगर आपने, सवाल यह है कि क्या मैं ब्लैकमेलर को कुछ पैसे पे कर दूं तो क्या ब्लैकमेलिंग रुक जाएगा? बिल्कुल नहीं रुकेगा। सवाल यह है कि अगर आपने हजार रुपये भी ब्लैकमेलर को दे दिया तो आपने उसको मोटिवेट कर दिया कि आप और पैसे दो और वो ब्लैकमेल करेगा, तो बिल्कुल भी पैसे नहीं देना चाहिए। सबसे बड़ी गलती होती है, हरगिज पैसे ब्लैकमेलर को नहीं देना चाहिए। तीसरा जो है कि what evidence should I gather if I am being blackmailed. जो ब्लैकमेलिंग कर रहा है वो आपको किसी न किसी तरीके से कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा होगा। अगर उसने आपको फोन के माध्यम से कम्युनिकेट किया है या वीडियो के माध्यम से कम्युनिकेट किया है या टेक्स्ट मैसेज भेजा है, कैसे भी कम्युनिकेट किया है, आप उन सभी चीजों को संभाल करके रखें। इवन अगर उसने कोई फोटोग्राफ्स, वीडियो आपके पास भेजा है, वो अश्लील ही क्यों ना हो, आप उसको भी संभाल करके रखिए, क्योंकि वो भी उसके खिलाफ एज ए एविडेंस यूज किया जा सकता है। और चौथा है, can I report the blackmailer to the police. देखिए, अगर आपने ब्लैकमेलर के बारे में पुलिस में रिपोर्ट नहीं किया तो इसका क्या कंसिक्वेंस होगा कि ब्लैकमेलर को यह मोटिवेशन रहेगा कि आप उससे डर रहे हो और कोई ऐसी कमजोरी है जो आप सामने नहीं आने देना चाहते हैं, तो वो आपको और ब्लैकमेल करेगा। और ब्लैकमेल करते हुए जो आपकी चीजें हैं वो आपके सोशल फ्रेंड्स में या फैमिली में या बाकी जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर उसके पास हो सकते हैं उन सभी जगहों पे शेयर कर सकता है। तो आप उससे डरिए मत, उसको थ्रेट कीजिए कि उसके खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट आप कर देंगे और आप उसके खिलाफ कंप्लेंट कर भी दीजिए। उम्मीद है कि इस वीडियो से यदि आप ब्लैकमेल हो रहे हैं तो कुछ मदद आपको जरूर मिलेगा। अगर आपके मन में ब्लैकमेलिंग से संबंधित कोई सवाल है, किसी सिचुएशन को फेस कर रहे हैं, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर सुबह नौ बजे से लेके शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं, या फिर आप हमारी वेबसाइट Lead India dot law पर विजिट भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसको लाइक कीजिए।